नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे गिरिराज पत्रिका, जो कि HIMACHAL PRADESH की साप्ताहिक पत्रिका है। तो गिरिराज पत्रिका हम डिस्कस करेंगे जून महीने का पहला पार्ट जो है हम डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले जितने भी मंथ हुए हैं वो सभी जो है हमने पहले ही डिस्कस कर लिए हैं। जून 2023 का ये फर्स्ट पार्ट जो है वो डिस्कस किया जाएगा और इसमें एक सप्ताह के अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट हिमाचल की न्यूज़, हिमाचल के क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट फैक्ट बने होंगे उन सभी को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं the Supreme Court has allowed felling of khair trees on government forest land in how many forest division of Himachal Pradesh. तो कुछ टाइम पहले आपने सुना होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने जो है ये आदेश दिए हैं कि अब HIMACHAL PRADESH जो है वो सरकारी वन भूमि पर जो खैर के पेड़ हैं उनको काट सकता है। पहले ये अनुमति नहीं थी हिमाचल के पास। अभी हिमाचल ने आर्ग्यू किया कि देखिए हमें ज़रूरत है और हमारी इकॉनमी को भी फ़ायदा मिलेगा यहाँ से और हमारे पास बहुत सारे खैर के पेड़ हैं तो हमें परमिशन दी जाए। तो अब हिमाचल को ये परमिशन दे दी गई है, परंतु पूरे हिमाचल में नहीं दी गई है, कुछ एक डिवीजन्स में दी गई है। अब यही क्वेश्चन में पूछा जाता है कि कितनी फॉरेस्ट डिवीज़न ऐसी है, कितने फॉरेस्ट प्रमंडल ऐसे हैं जिनमें ये डिवीजन परमिशन जो है वो मिली है। ये है दस, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। दस मंडलों में, दस डिवीजनों में जो है ये हो जाएगा। पूरी तरह से जानिए फैक्ट क्या है। तो देखो सुप्रीम कोर्ट ने जो है ये कहा है कि दस फॉरेस्ट डिवीजन में जो है आप क्या कर सकते हो, खैर के पेड़ जो है वो काट सकते हो। अब HIMACHAL PRADESH सरकार की ओर से ये कहा जाता है कि हमने जो है वो जो प्लान है एक तरह से वो रेडी कर दिया है पांच डिवीजन्स में। पांच डिवीज़न में जो है वो जो पांच फॉरेस्ट डिवीज़न है उनमें जो है वो पेड़ों को काटने का प्लान जो है वो हमने तैयार कर दिया है। ये है पांच डिवीज़न, ऊना, हमीरपुर, बिलासपुर, नालागढ़ और कुटलैहड़। ये पांच डिवीज़न जो है यहाँ पर ऑलरेडी जो है वो इन्होंने क्या किया है, प्लानिंग बना ली है। और सोलह हज़ार पाँच सौ ट्री पर एनम जो है वो यहाँ पर काटे जाएंगे, ठीक है। और आप अगला देखिए, अगले में क्या बोलते हैं, बोलते हैं कि यहाँ पर बोलते हैं कि प्रेपरेशन जो चल रही है बाकी की डिवीज़न के लिए वो कौन कौन सी हैं। उनमें नाहन आता है, पांवटा साहिब आता है, धर्मशाला आता है, नूरपुर आता है और देहरा आता है। तो ये दस डिवीज़नों के नाम भी आपको पता चल गए और प्लान पाँच के लिए बन गया है, पाँच के लिए बन रहा है, बन जाएगा जल्दी ही, ये आप जानिए। तो पाँच एक बार दस कौन कौन सी डिवीज़न है ये, ऊना, हमीरपुर, बिलासपुर, नालागढ़, कुटलैहड़, नाहन, पांवटा साहिब, धर्मशाला, नूरपुर और देहरा। ये आपने ध्यान रखना है। देहरा से ही मुझे क्वेश्चन याद आता है, मैं बात कर रहा हूँ देहरा असेंबली की जो विधानसभा सीट है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा से। कल मैंने यूट्यूब पर ही एक क्विज डाला था कि देहरा जो है, जो पोल होते हैं ना यूट्यूब पर क्विज के रूप में, वहाँ पर आपको टिक करना था सही आंसर, वो मैंने डाला था कि देहरा विधानसभा जो है वो कौन सी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी के तहत आती है। अब बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि कांगड़ा में आती है, चलो ठीक है, डाउट हो जाता है, परंतु मैंने बहुत सारे लोगों को ये बताया कि भाई ये कांगड़ा में नहीं, ये हमीरपुर में आती है। वीडियो में तो हम एक्सप्लेन कर चुके थे पिछले कल ही, अब जिसने नहीं देखी होगी वो उसकी गलती है।
परंतु फिर कमेंट्स में ना आर्ग्यू ये करते हैं कि ये कांगड़ा में आती है, इस तरह से उस तरह से। भाई एक बार सर्च तो करो ना आप, ढंग से अपना होमवर्क तो ढंग से करो ना। आपको नहीं पता कोई बात नहीं, आपको डाउट है कोई बात नहीं, मैं बता भी रहा हूँ तब भी आपको समझ नहीं आ रहा, आप एक बार होमवर्क ज़रूर करें, उससे आपको और भी ज़्यादा नॉलेज मिलती है जब आप इस तरह की चीज़ें करते हैं। परंतु अगर आर्ग्यू करेंगे ना तो मेरे साथ आर्ग्यू करके तो कुछ होगा नहीं। तो हमेशा ही फोकस करें कि अगर सीखने को कुछ अच्छा नया मिल रहा है ना तो उसको उसको सीख लें। आर्ग्यू करके एनर्जी वेस्ट होती है और फालतू में टाइम भी वेस्ट होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, कहीं पर भी बात है, यहाँ पर तो रहने दो, ये तो छोटी सी बात है, और भी हमारी सोशल लाइफ में भी ये चीज़ें होती हैं। आर्ग्यू करके हमेशा एनर्जी वेस्ट होती है और टाइम भी वेस्ट होता है। आप अच्छे से होमवर्क करो, फिर अगर आप किसी चीज़ को करेक्ट करते हैं तब उसका मज़ा कुछ और होता है। अगला क्वेश्चन देखिए जी, बोलते हैं fifteenth finance commission has also recommended how much grant for green field airport in Mandi. तो बोलते हैं कि आपको पता है कि HIMACHAL PRADESH में बात की गई कि ग्रीन ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट जो है वो बना दिया जाएगा और ये ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट जो है वो मंडी में बनेगा, मंडी की बल वैली में जो है ये बनाया जाएगा। अब कहते हैं कि पंद्रहवां जो वित्त आयोग है जिसके जो चेयरमैन एन के सिंह है, एन के सिंह है पंद्रहवें जो पंद्रहवां जो फाइनेंस कमीशन है उसके चेयरमैन। उन, उसने रिकमेंड किया कि देखिए जी इसके लिए हम कितना पैसा देंगे, कितने पैसे की सिफारिश की गई थी, तो एक हज़ार करोड़ रुपए की सिफारिश जो था वो उसने की थी। ऑप्शन सी सही आंसर है। और भी डिटेल से जानेंगे, परंतु उससे पहले ये न्यूज़ में क्यों आया ये भी तो पता होना चाहिए। तो अभी HIMACHAL PRADESH के मुख्यमंत्री जो था वो केंद्रीय वित्त मंत्री जो निर्मला सीतारमन है उनसे मिले और इन्होंने ये कहा कि इन्हें जो है वो कुछ पैसा तो दिया जाए इस कांगड़ा हवाई अड्डे के लिए जो है, कांगड़ा नहीं सॉरी मंडी हवाई अड्डे के लिए, ताकि काम शुरू किया जाए। तो ये ये इन्होंने वहाँ पर मांग की, तभी ये न्यूज़ में आया। फिर वहाँ पर मेंशन किया गया था पंद्रहवें वित्त आयोग के बारे में। अब देखो exam पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन बनता है, यहाँ से और क्या क्या फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं। एक हज़ार करोड़ रुपया जो है ये ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट जो मंडी में बनेगा उसके लिए है, और ये जो चार सौ करोड़ है ना, चार सौ करोड़ ये कांगड़ा एयरपोर्ट के लिए है, कांगड़ा एयरपोर्ट के लिए है। और ये रिकमेंडेशन थी पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन की। पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन कौन थे? वो थे एन के सिंह। ये पता चल गया। HIMACHAL PRADESH का जो छठे नंबर का वित्त आयोग है उसके चेयरमैन कौन है? उसके चेयरमैन जो है वो सतपाल सत्ती हैं। एयरपोर्ट्स की अगर मैं बेसिक बात यहाँ से करता हूँ तो एयरपोर्ट्स कहाँ कहाँ पर हैं? एयरपोर्ट HIMACHAL PRADESH के गग्गल डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में आता है। एयरपोर्ट जो है वो HIMACHAL PRADESH के भुंतर डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में आता है। एयरपोर्ट डिस्ट्रिक्ट शिमला के जुब्बड़हट्टी में आता है। तो ये एयरपोर्ट आपने ध्यान रखने हैं। फाइनेंस कमीशन के बारे में आपने जान लिया, स्टेट का जो फाइनेंस कमीशन है उसके बारे में भी आपने जान लिया। तो इतनी जानकारी यहाँ से काफ़ी है exam पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। अगला क्वेश्चन देखें जी, अगला क्वेश्चन क्या बोलते हैं? बोलते हैं as per Himachal Pradesh budget for 2023-24 what is the outlay of schedule caste development programme. तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH बजट 2023-24 के अनुसार अनुसूचित जाति विकास कार्यक्रम का जो बजट है वो कितना है, परिव्यय जो है वो इसका कितना है।
इसकी बात क्यों जो था वो गिरिराज पत्रिका में की गई थी, पहले मैं ये बता देता हूँ आपको, फिर हम डिटेल से करते हैं। गिरिराज पत्रिका में बात की गई थी कि मुख्यमंत्री ने जब शिमला जिले के रोहड़ू में जो था वो HIMACHAL PRADESH की जो कोली समाज के तेरहवां जो त्रैवार्षिक सम्मेलन था उसकी अध्यक्षता करते हुए इन्होंने जो था वो सरकार की कुछ उपलब्धियां गिनवा दी यहाँ पर। तो इन्होंने ये कहा यहाँ पर कि अनुसूचित जाति विकास कार्यक्रम के लिए जो है हमने 2399 करोड़ रुपया जो है वो आवंटित किया है। ऑप्शन बी सही आंसर हो गया। 2399 करोड़ आपने ध्यान रख लिया। ये अब बजट के अकॉर्डिंग हम बात कर लेते हैं कि बजट में किस किस तरह से चीज़ें कही गई थी। अब देखो बजट में जो था वो आपने ध्यान रखना है कि टोटल जो डेवलपमेंट बजट रखा गया है ना, स्टेट डेवलपमेंट बजट की आउटले रखी गई है वो 9524 करोड़ रखी गई है। इसमें से जो शेड्यूल कास्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए बजट एलोकेट किया गया है वो 2399 करोड़ किया गया है और इसमें से जो ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए किया गया है वो 857 करोड़ किया गया है। बैकवर्ड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए किया गया है वो 104 करोड़ किया गया है। और आपने ध्यान रखना है यहाँ पर कि जो सेंट्रल स्कीम बजट है वो अलग से है, वो 3397 करोड़ का है। तो ये तीन फैक्ट हैं यहाँ से, तीन नहीं चार फैक्ट हैं। एक ये 9524 करोड़ का पूरा जो स्टेट डेवलपमेंट बजट है वो आपने ध्यान रखना है। अब इसको आगे चलकर किस तरह से डिवाइड किया गया है, यहाँ से state development, state schedule caste का जो डेवलपमेंट प्रोग्राम का बजट है वो आपने ध्यान रखना है, ट्राइबल वाला ध्यान रखना है और बैकवर्ड एरिया का ध्यान रखना है। ये आपको पता होना चाहिए, मुख्य रूप से ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर क्या क्या बात की गई थी, यहाँ पर कहा गया था कि हमने जो है ये भी प्रोविज़न किया है कि कहाँ कहीं पर अगर कोई अग्निकांड होता है तो जो पीड़ित परिवार है उसमें जो आग में झुलसी हुई कोई बच्ची है उसका इलाज का वहन जो है वो सरकार करेगी और परिवार की अगर कोई दूसरी बच्ची है तो उसकी शिक्षा का वहन भी जो है वो सरकार के द्वारा किया जाएगा। और इस तरह की बातें कही गई थी जो exam पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो हमने निकाल लिया, हमने पढ़ लिया, नोट कर लिया, इससे ज़्यादा हम नहीं जाएंगे आगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन में हम हमसे क्या पूछा जाता है, अगले क्वेश्चन में बात की जाती है, बोलते हैं how much subsidy provided under Mukhyamantri Madhu Vikas Yojana. तो बोलते हैं कि मुख्यमंत्री मधु विकास योजना चलाई गई है, इसके तहत जो है वो कितनी कितनी जो है वो सब्सिडी दी जाती है, कितना उपदान जो है वो दिया जाता है। तो इसके तहत अस्सी प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत सब्सिडी दी जाती है, 80% सब्सिडी, ऑप्शन डी सही आंसर है। क्यों बात की गई थी, किस तरह से बात की गई थी? HIMACHAL PRADESH में मधुमक्खी पालन एवं शहद उत्पादन की अपार संभावनाएं हैं, ये कहा गया था। तो शहद आपको पता है कहाँ से आता है, मधुमक्खियों से आता है। मधुमक्खियाँ लोग पा रहे हैं, उसके लिए लोगों को प्रोत्साहित करने की बात कही गई थी और कहा गया था कि 80% अनुदान जो है वो सरकार ने यहाँ पर प्रावधान किया है। और।
वही जब कहा गया था कि यहाँ को इसको जो है अपना बिजनेस बनाकर जो है वो आगे अपनी आमदनी में भी जो है वो किसान वृद्धि कर सकता है और यहाँ से फसलों में भी वृद्धि होती है। 25 प्रतिशत प्रतिशत तक की वृद्धि जो है यहाँ से फसलों में होती है। और किसानों के बारे में आपने ध्यान रखना है कि 2015-16 का जो एग्रीकल्चर सेंसस हुआ था उसके अनुसार HIMACHAL PRADESH में जो स्मॉल और मार्जिनल फार्मर हैं उनकी संख्या है 88.85%। ये आपने ध्यान रखना है। और सेमी मीडियम और मीडियम फार्मर जो है वो अप्रॉक्सीमेटली 10.85% हैं। और आपने ध्यान रखना है कि लार्ज फार्मर हैं वो 0.30% जो है वो है। ये इतनी होल्डिंग जो है ये लैंड की इनके पास है। ये आपको पता चल गया किसानों के बारे में, आपको मधुमक्खी विकास योजना के बारे में पता चल गया, मुख्यमंत्री जो मधु विकास योजना चलाई गई है। अगला क्वेश्चन देखें जी, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं अंडर हिमाचल पुष्प क्रांति योजना how much subsidy is given for setting up a poly house. तो GIRIRAJ पत्रिका में क्यों इसकी बात की गई थी, सबसे पहले मैं वो कंटेक्स्ट आपको बता देता हूँ। एक किसान की यहाँ पर बात कही गई थी कि एक किसान ने जो था इस पुष्प क्रांति योजना के तहत जो था वो पॉली हाउस का फ़ायदा लिया और उसको सब्सिडी मिली और उसकी आमदनी में वृद्धि आ गई और उसकी पूरी कहानी दी गई थी। वहाँ पर पुष्प क्रांति योजना की बात नहीं की गई थी, वहाँ पर सिर्फ बात की गई थी पॉली हाउस की और उसको सब्सिडी मिली, इतनी बात की गई थी। परंतु एग्जैक्टली जो exam में क्वेश्चन बन सकता है वो इस तरह से बन सकता है कि पुष्प क्रांति योजना के तहत कितनी सब्सिडी जो है वो पॉली हाउस सेट करने पर किसानों को दी जाती है। तो ये सब्सिडी कितनी जा-, दी जाती है, ये दी जाती है 85%, ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अब किसान को मिली जी 85% सब्सिडी और उसने जो था वो उसका फ़ायदा लिया। अब यहाँ से इस योजना के बारे में समझिए। ये जो HIMACHAL PRADESH पुष्प क्रांति योजना है, इस योजना के तहत 85% सब्सिडी जो है वो दी जाती है। कोई भी पॉली हाउस, पॉली टनल हो गया, इस तरह की चीज़ें जो है वो लगा सकते हैं, सेट कर सकते हैं। इससे क्या होगा, इससे जो है वो कमर्शियल फार्मिंग जो फूलों की होती है ना उसको बढ़ावा मिलेगा। सरकार ने ये भी प्रावधान रखा है कि ट्रांसपोर्टेशन का जो चार्जेस होता है फूलों के ऊपर उसको भी जो है वो माफ़ कर दिया जाएगा। तो ये जो है वो वेव्ड ऑफ है, ये भी जो है वो यहाँ पर कहा गया। तो ये है जी हिमाचल पुष्प क्रांति योजना और इसके तहत किसान को फ़ायदा मिला। तो वो जो था वो पूरी बात कही गई थी। यहाँ से जो क्वेश्चन बना वो इस तरह से बना और फूलों से किस तरह से फ़ायदा होगा। देखो अगर आप फूलों की खेती करते हैं तो फूल तो हर जगह इस्तेमाल होते हैं, कहीं पर भी कोई गेस्ट आता है तो फूल दिए जाते हैं। तो उस तरह से जो है वो फूलों से भी जो है वो किसान अपनी आमदनी को जो है वो वृद्धि इंक्रीज़ कर सकता है और उसको सब्सिडी भी यहाँ पर मिल रही है ताकि उसको कोई कष्ट ना हो। अब देखो कई बार क्या होता है ना, कई बार किसानों की फसलें जो हैं वो ख़राब कर दी जाती हैं। कई बार बंदर आ जाते हैं खेतों में, कोई वाइल्ड एनिमल आ जाता है जो फसलों को ख़राब कर देता है। तो सरकार ने जो है वो इसके लिए भी प्रावधान रखा है। सरकार ने प्रावधान रखा है कि सोलर फेंसिंग जो है वो किसान कर सकता है।
सोलर फेंसिंग जो की जाएगी उसके ऊपर सब्सिडी दी जाएगी, वो दो तरह से दी जाएगी। एक तो अगर ग्रुप में जो है वो इस तरह से फेंसिंग करवाई जाती है, जैसे मान लो कुछ तीन या तीन से ज़्यादा लोग जो हैं वो फेंसिंग करवा लेते हैं मिलकर गांव के, तो उनको 85% सब्सिडी जो है वो दी जाएगी। और अगर मान लो कि अगर कोई अकेला इंसान है, अकेला फार्मर है, वो इस तरह की फेंसिंग कराना चाहता है तो उसको जो है वो 80% सब्सिडी जो है वो सोलर फेंसिंग पर दी जाती है। तो ये सोलर फेंसिंग से भी अस्सी और अस्सी, अस्सी और 85% आपने पचासी परसेंट दोनों ध्यान रखने हैं। और पुष्प क्रांति योजना जान लिया आपने, एक मधु विकास योजना जान ली, वो भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं when will the lease agreement of Sanan project expire. काफ़ी टाइम से ये चर्चा में चला हुआ है सानन परियोजना, सानन परियोजना क्या कॉन्टेक्स्ट है इसका, क्यों ये चर्चा में आया, क्यों ये चर्चा में रह रहा है, ये भी हम जानेंगे। और बात करते हैं पहले कि इसकी लीज क्या है और किस तरह से कब ख़त्म होगी। तो पहले तो देखिए पता होना चाहिए, अगर आपको बेसिक चीज़ पता है तो हुआ इस तरह से था कि जब सानन परियोजना बनी थी तो इसके दौरान जो था वो मंडी के राजा हुआ करते थे जोगिंदर सिंह, और इसको बनाने वाले जो थे वो थे कर्नल बीसी बेटी। तो इनके द्वारा जो था ये परियोजना बनाई गई थी और उस टाइम इस तरह से मंडी के राजा हुआ करते थे। जब ये परियोजना बनी थी 1932 में ये परियोजना कमीशन हो गई थी, बनकर तैयार हो गई थी। और 1925 में शायद इसकी बात चल पड़ी थी कि बनाएंगे, चीफ इंजीनियर जो थे उनके साथ बात चल पड़ी थी मंडी के राजा की। और ये कहा गया था कि इस परियोजना को यहाँ से जो बिजली बनेगी उस बिजली को हम जो है वो पंजाब सरकार को दे देंगे। एक्चुअली में उस टाइम था गया, उस टाइम हिमाचल तो बना नहीं था 1932 में, हिमाचल तो 1948 में बना। उस टाइम ऐसा होता था हिमाचल में तो छोटी मोटी रियासतें होती थी और वैसे पूरा पंजाब का ही ये भाग हुआ करता था। तो लीज़ पर दे दिया गया 1932 में किसको, पंजाब सरकार को। कितने सालों की लीज़ पर दिया गया, 99 ईयर की लीज़ पर दिया गया। अब दिक्कत ये है कि अब ये लीज़ समाप्त हो रही है, अब समाप्त हो रही है लीज़, तो अब हिमाचल कहता है कि हमें अपनी परियोजना वापस चाहिए, पंजाब कहता है हम नहीं देंगे, तो उसको लेकर तकरार चला हुआ है। बार बार जो है वो कहा जाता है कि हमें अपनी परियोजना चाहिए, वो कहता है हम नहीं देंगे। तो वही कॉन्टेक्स्ट था, वही चर्चा में आया था। इसका जो लीज एग्रीमेंट है वो 2024 में समाप्त हो जाएगा। लीज एग्रीमेंट कब समाप्त होगा 2024 में, मार्च 2024 में। ऑप्शन सी सही आंसर है। अब मार्च 2024 में क्या होगा, इसका लीज एग्रीमेंट खत्म हो जाएगा। अब सरकार कहती है कि जी हमें हमारी योजना जो है वो वापस दे दो, और पंजाब सरकार के साथ जो है वो इसके इसके ऊपर बार बार बात भी की जा रही है। ये भी कहा जाता है कि इस परियोजना के कारण बहुत सारे लोग जो था वो विस्थापित भी हुए थे, परंतु 50 वर्षों के बाद भी अभी तक उनको मुआवजा नहीं मिल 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 पाया है। और बहुत सारी बातें जो हैं वो इस तरह से कही जाती हैं। कहा जाता है कि ये जो कांगड़ा, पठानकोट कांगड़ा जोगिंद्रनगर रेलवे लाइन बनी थी, ये इसी परियोजना के लिए बनी थी ताकि इस परियोजना का जो ज़रूरी चीज़ें हैं, सामान है, वो यहाँ तक ईजीली लाया जाए, ये कहा जाता है। तो अब बेसिक पॉइंट मैं एक बार फिर से आपको रिवाइज करवाता हूँ जो exam पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ से निकल कर आते हैं। पहला पॉइंट क्या निकल कर आता है कि ये परियोजना जो था वो कितने वर्षों के लिए लीज पर दी गई थी, 99 ईयर्स के लिए लीज पर दी गई थी। 1932 में ये परियोजना कमीशन हो गई थी। ये दो पॉइंट हो गए। तीसरा पॉइंट कि इसकी लीज कब पूरी हो रही है, तो मार्च 2024 में ये लीज पूरी हो रही है, ये आपने ध्यान रखना है। कहाँ पर ये बनी हुई है, तो जोगिंदर नगर में बनी हुई है। और आपने साथ में ध्यान रखनी इस परियोजना की कैपेसिटी, कैपेसिटी तो हमने डिस्कस ही नहीं नहीं की। तो इस परियोजना है ना, इसकी कैपेसिटी है 110 मेगावाट। 110 मेगावाट की ये सानन परियोजना है, उहल नहीं, सानन परियोजना, उहल तो नदी पर बनी हुई है। तो ये आपको पता चल गया। होपफुली कि आप कहीं पर भी कंफ्यूज नहीं हुए होंगे, सारा डाटा आपने अच्छे से समझ लिया होगा जो मैंने आपको बताया। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं Garh Mata temple is located located at, तो बोलते हैं कि गढ़ माता का मंदिर जो है वो कहाँ पर स्थित है। देखो ये मंदिर भी गिरिराज पत्रिका में आया था, इसके ऊपर एक आर्टिकल दिया गया था, तो वही हम बात करते हैं कि ये मंदिर कहाँ पर है, तो ये मंदिर डिस्ट्रिक्ट चंबा में आता है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। इस तरह के मंदिर बहुत कम किताबों में आपको देखने को मिलते हैं, परंतु हम डिटेल से बात कर लेते हैं। चंबा के राजा पृथ्वी सिंह ने जो था ये मंदिर बनवाया था। किसने बनवाया था? चंबा के राजा पृथ्वी सिंह के द्वारा बनवाया गया था, ये आपने ध्यान रखना है। और इसके बारे में क्या क्या लिखा गया था, इसके बारे में यही लिखा गया था कि चंबा के राजा पृथ्वी सिंह ने बनवाया था ये मंदिर, और ये मंदिर जो है पृथ्वी पृथ्वी जोत के नाम से भी जाना जाता है, पृथ्वी जोत के नाम से भी इसको जाना जाता है। और कहा जाता है कि पृथ्वी चंद पृथ्वी सिंह जो राजा थे चंबा के, वो किसी रिया किसी और रियासत में जो था वो बंदी बना लिए गए थे। तब उनको सपना हुआ था और माता ने जो था वो सपने में दर्शन दिए थे और कहा था कि अगर तुम जो है वो मेरा गढ़ नामक स्थान पर मंदिर बनवाते हो तो मैं जो है वो तुम्हें यहाँ से कैसे भी करके रिहा जो है वो करवा दूंगी। और राजा ने हामी भर दी और राजा की नींद खुली तो देखा कि जेल के दरवाजे खुले पड़े हैं और सभी रक्षक जो हैं वो सोए हुए हैं। राजा चुपचाप जो था वो वहाँ से निकल गया और चंबा की बजाय जो था वो उसने चंबा में एक सलूणी उपमंडल आता है वहाँ पर जो था ये मंदिर बनवाया। इस मंदिर की पूरी कहानी मैं आपको बता देता हूँ यहीं पर। कहा जाता है कि जब रा, राजा जो था वो रात को किसी स्थान पर रुका था तो अचानक आसमान से जो था वो जोरदार गर्जना हुई और बिजली एक शिला पर जो था वो जा गिरी। अब शिला जो था वो बिजली के गिरने से जो था वो फट गई और माता ने राजा को दर्शन दिए, फिर त्रिशूल रूप में विराजमान हो गई और इसे जो है वो चामुंडा का पत्थर जो है वो कहा जाता है। जिस स्थान पर राजा ने डेल, डेरा जो था वो डाला हुआ था उस स्थान पर या फिर उस स्थान का नाम जो था वो राजा का डेरा पड़ गया। इसके बाद राजा ने जो था वो समस्त क्षेत्रवासियों को बुलाकर एक भव्य मंदिर का निर्माण करवाया। इसमें इसमें भी जो था वो बुजुर्गों से, वरिष्ठ लोगों से सुनने को मिलता है कि जब मंदिर का निर्माण करवाया गया था तो मंदिर के लिए पत्थर जो पत्थर जो थे वो सियूल नदी से जो था वो लिए गए थे। और ख़ास बात यह है कि 20 किलोमीटर तक 20 किलोमीटर तक लोगों की लाइनें लगाई गई और पत्थर को शिफ्ट करते रहे वो सियूल नदी से और गढ़ माता के मंदिर तक पहुंचाया गया। मंदिर मंदिर का जो था निर्माण तो हो गया, फिर राजा ने मंदिर की रक्षा के लिए कई पहरेदार जो था वो नियुक्त भी किए। बारह के बारह महीने जो था ये पहरेदार यहीं पर रुकते थे। जब इनका राशन खत्म हो जाता था तो ये धुएं से अपना संदेश जो था वो चंबा रियासत के राजा तक पहुंचाते थे और राजा उनके लिए जो था वो राशन की व्यवस्था जो था वो कर देता था। और भी क्षेत्र में जो था वो मंदिर को लेकर बहुत सारी श्रद्धा जो है वो लोगों में है। जम्मू से भी जो है वो लोग यहाँ पर आते रहते हैं प्रतिवर्ष घूमने के लिए। तो ये हमने जो था वो मंदिर के बारे में बेसिक जान लिया। सिर्फ और सिर्फ हम मंदिर की ही यहाँ पर बात कर रहे हैं, किसने बनवाया था वो भी आपने जान लिया। आगे देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं Rejta is a popular dress of which region of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि रेजटा, रेजटा जो है वो किस क्षेत्र का जो है वो पोशाक है HIMACHAL PRADESH में। तो रेजटा देखो HIMACHAL PRADESH के वैसे तो अलग अलग क्षेत्रों में ये पहनी जाती है पोशाक, परंतु मुख्य रूप से जो है ये कोटगढ़ क्षेत्र में पहनी जाती है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। कोटगढ़ क्षेत्र में जो है वो पहनी जाती है, काफ़ी मशहूर जो है ये ड्रेस मानी जाती है। माना जाता है कि रेजटा जो पोशाक है इसकी उत्पत्ति जो था वो कोटगढ़ क्षेत्र में नहीं हुई थी। इसको जो था वो विक्टोरियन लुक को समझते हुए जो था या फिर उसकी कॉपी को फॉलो करते हुए उसकी कॉपी की तरह जो था एक ड्रेस जो था ये बनाई गई थी। और कोटगढ़ के प्रमुख स्थानीय लोग जो हैं ये मानते हैं कि इसकी उत्पत्ति जो था वो अमेरिकी स्टोक्स से जो था वो हुई थी। यहाँ के लोग मानते हैं कि ये एक टू पीस परिधान है और ये जो है वो पेटीकोट, ब्लाउज और सदरी के बिना जो है ये अधूरा माना जाता है। सदरी और ढाटू के साथ जो है इसको जो है वो खूब लोगों के द्वारा पसंद किया जाता है। तो ये भी आपने ध्यान रखना है कि ढाठू भी जो है एक यहाँ की लोकल ड्रेस है, ये तो पूरे हिमाचल में ही है। अगर आप रेजटा देखेंगे ना तो ये थोड़ा सा विक्टोरियन लुक देती है थोड़ा सा, और एक कॉमन पहाड़ी कल्चर में जो है पहनी जाती है, मुख्य रूप से कोटगढ़ के क्षेत्र में जो है वो देखने को आपको मिल जाएगी। इतना ज़रूर ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं how many panchayats are there in Himachal Pradesh. तो आज फिर से पंचायतों की बात हो रही है। पंचायतों की बात क्यों हो रही है? क्योंकि पंचायतों को लेकर जो था वो कुछ डाटा हिमाचल का दिया गया था। डाटा इस तरह से दिया गया था कि कहा गया था कि HIMACHAL PRADESH की पंचायतों में जो था वो एक लाख पैंसठ हज़ार दो सौ इक्कीस किसान जो है वो प्राकृतिक खेती जो है वो कर रहे हैं। आपने ध्यान रखना है कि पंचायतें कितनी, जब इस तरह से क्लोज क्लोज डाटा दिया जाता है ना तब कंफ्यूजन हो जाता है। तीन हज़ार छः सौ ये तो आपको याद रह जाएगा, परंतु छः सौ से आगे कितना था उसमें कंफ्यूजन हो जाएगा। तो तीन हज़ार छः सौ ग्यारह पंचायतें जो हैं वो HIMACHAL PRADESH में प्रेजेंट टाइम में हैं और एक लाख पैंसठ हज़ार दो सौ ग्यारह लोग जो हैं इन पंचायतों में जो है वो प्राकृतिक खेती का फ़ायदा जो है वो उठा रहे हैं। देखो HIMACHAL PRADESH की, HIMACHAL PRADESH के जो लोग हैं उनकी आय को दुगना करने के लिए हिम उन्नति योजना चलाई गई है। इस योजना के अंतर्गत दो हज़ार छः सौ तीन क्लस्टर बनाए गए हैं।
या फिर बनाए जाएंगे, इस तरह से कह सकते हैं। और 889 ये, ये क्लस्टर जो है वो चिन्हित किए गए हैं। इनके अंतर्गत अठावन हज़ार दो सौ अठहत्तर, fifty eight thousand two hundred seventy eight बीघा ज़मीन जो है वो शामिल की जाएगी और अट्ठाईस हज़ार आठ सौ तिहत्तर परिवारों को यहाँ से फ़ायदा मिलेगा और फिर प्राकृतिक खेती की जाएगी, प्राकृतिक खेती से फ़ायदा मिलेगा। और यही सब दिया गया था जो हमने ऑलरेडी जान लिया, बेसिक बेसिक जानकारी है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है पार्लियामेंट हाउस से रिलेटेड, जो नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग बनी है। बोलते हैं on which date parliament new building was inaugurated. तो बोलते हैं कि पार्लियामेंट का जो नया भवन है उसका इनॉग्रेशन कब किया गया था। देखो पार्लियामेंट की जो नई बिल्डिंग है उसका उद्घाटन अभी किया गया, परंतु जब थोड़े टाइम के बाद ये क्वेश्चन पुराना हो जाएगा ना, तब आपको कन्फ्यूजन हो जाएगा कि कब किया गया था। अभी भी बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन हो गया होगा क्योंकि एग्जैक्टली डेट याद नहीं रहती और exam में यही पूछ ली जाती है। ये 28 मई को, 28 मई 2023 को जो था वो इसका उद्घाटन जो था वो किया गया था। आपने ध्यान रखना है कि इसको बनाने में लगभग लगभग 1200 करोड़ रुपए का खर्च जो है वो आया है, ये कहा गया। और प्रधान विस्टा प्रोग्राम है, एक विस्टा योजना के तहत जो है वो सेंट्रल विस्टा योजना है जिसके तहत इसको बनाया गया है। इसके जो आर्किटेक्ट हैं वो कौन है, इसके आर्किटेक्ट का नाम आपने ध्यान रखना है बिमल पटेल। तो बिमल पटेल इसके आर्किटेक्ट हैं, उनका नाम भी आपने ध्यान रखना है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आने वाले टाइम में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे और बहुत लंबे टाइम तक ये इंपॉर्टेंट ही अब रहने वाले हैं। पहले पढ़ते थे पुरानी पार्लियामेंट बिल्डिंग के बारे में, परंतु अब नई पार्लियामेंट, पार्लियामेंट की जो बिल्डिंग है उसके बारे में क्वेश्चन exam में पूछे जाएंगे। इसमें कितने फ्लोर हैं टोटल, तो 4 फ्लोर जो हैं वो इसमें टोटल हैं। ये प्रोजेक्ट जो था वो इसके जो मेन कॉन्ट्रैक्टर थे वो कौन थे, तो टाटा प्रोजेक्ट को जो था ये दिया गया था, टाटा को दिया गया था, ये आपने ध्यान रखना है। और आपने ध्यान रखना है कि इनॉग्रेशन की किसके द्वारा की गई, तो इनॉग्रेशन जो था वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी, ये ध्यान रखें। आप जो है वो राष्ट्रपति को लेकर कंफ्यूज ना रहें कि राष्ट्रपति ने की होगी। और सेंगोल जो है वो भी काफ़ी चर्चा में रहा, तो सेंगोल के बारे में क्या ध्यान रखेंगे कि सेंगोल भी जो है पुरानी बिल्डिंग से जो था वो नई बिल्डिंग में लाया गया। इसका, इसको जो है वो उस टाइम जो उसके साथ जोड़ा जाता है जब भारत आज़ाद हुआ था और जवाहरलाल नेहरू उस टाइम प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे, उन्होंने इसको जो था वो ग्रहण किया था। सेंगोल का इतिहास जो है वो तमिलनाडु और चोल साम्राज्य के साथ जो है वो जोड़ा जाता है, ये भी पता होना चाहिए। तो यही क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, जो मेन मेन क्वेश्चन बन सकते हैं वो हमने कवर कर लिए यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं recently who has been appointed as new chief justice of Himachal Pradesh high court. तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस जो है वो किसको बनाया गया। ये क्वेश्चन भी गिरिराज पत्रिका में दिया गया था, हमने लास्ट टाइम ही कवर कर लिया है।
तो आप इसका आंसर जल्दी से कमेंट करके जो है वो बता दीजिए। TELEGRAM पर कैसे ज्वाइन करना है, TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना, TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। वहाँ पर आपको क्विजीज प्रैक्टिस करने को मिल जाएंगे, time to time quiz practice कर सकते हैं और अपने जो आपने पढ़ा है उसको बार बार रिवाइज कर सकते हैं। क्वेश्चन यही है कि नए चीफ जस्टिस कौन है HIMACHAL PRADESH हाई कोर्ट के, इसकी स्थापना कब हुई थी, जो भी आपको डिटेल में आता है वो बता दें। डेफिनेटली जो है वो बाकियों को भी यहाँ से हेल्प मिल जाएगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.